आज मैं नर्सरी आई हूँ। काफ़ी दिन हो गए थे मुझे नर्सरी आए हुए। खुशबू नर्सरी नाम है इसका। ये हुंडा चौक के पास पड़ता है, ग्रेटर नोएडा में ही है, मेरे घर के पास ही है। यहाँ नर्सरी बहुत सारे हैं लाइन से, रोड के बगल में तीन चार है, लेकिन मैं ज़्यादातर इसी नर्सरी में आती हूँ और इसी नर्सरी से ज़्यादा मैं प्लांट लेकर जाती हूँ, पॉट, प्लांट। आज मैं आई हूँ, देखती हूँ क्या क्या लेती हूँ। पहले एक झलक आप लोग को दिखा देती हूँ। नर्सरी में तो तरह तरह का पौधे रहते हैं, हर नर्सरी का अलग अलग दाम होता है। प्लांट तो सब जगह मिल जाता है, लेकिन दाम अलग अलग होता है, कहीं दस रुपये ज़्यादा, कहीं बीस रुपये ज़्यादा। दिखाने का मतलब यही होता है हमारे यहाँ कैसा मिल रहा है, कितना दाम में, और आप लोग के यहाँ कितने दाम में। आम का ही प्लांट है, देखिए छोटा सा है ग्राफ्टिंग वाला, डेढ़ सौ बोल रहे हैं भैया, अमरपाली बोल रहे हैं। कोई भी फ्रूट प्लांट ले, ग्राफ्टिंग वाला ले। देखिए ग्राफ्टिंग किया हुआ है, इसीलिए बोल रहे हैं डेढ़ सौ में। ग्राफ्टिंग वाला प्लांट लेने से जल्दी फ्रूट आ जाते हैं, साल भर में। सीड से उगाए हुए फ्रूट प्लांट काफ़ी दिन लग जाता है, इसीलिए ग्राफ्टिंग वाला ही ले। चलिए और दिखा देती हूँ। आज ही आया हुआ है बहुत सारे प्लांट भैया बोल रहे हैं। देखिए बड़े बड़े ये आम का प्लांट है, जो हज़ार रुपये बोल रहे हैं, बारह सौ बोल रहे हैं। आम का मोजर भी आ गया है, देखिए फूल आ गया है। बड़े बड़े जो आम का पौधा है इसमें फूल आ गया है, इसीलिए बोल रहे हैं भैया हज़ार रुपये छोटा सा थोड़ा है, थोड़ा बड़ा है, बारह सौ बोल रहे हैं, लेकिन बड़ा बड़ा मुझे नहीं लेना है। ये ज़मीन में लगाने के लिए अच्छा है, मुझे पॉट में लगाना है, इसीलिए मैं छोटा देखूँगी। चलिए उधर भी दिखा देती हूँ। पहले फ्रूट प्लांट दिखा लेती हूँ, उसके बाद इंडोर प्लांट दिखाऊँगी, क्योंकि बहुत सारे फ्रूट प्लांट आए हुए हैं नए नए। और फरवरी के महीना में पौधे खरीदिए, कोई भी फ्रूट वाले या इंडोर प्लांट या सीजनल अच्छा रहता है। अभी फरवरी के महीना में, फरवरी के महीना में फ्रूट प्लांट लगाना भी अच्छा होता है, जल्दी सेट हो जाते हैं। देखिए इनके ज़मीन में लगे हुए अमरूद में अमरूद आ गया है, तेज पत्ता है, डेढ़ सौ बोल रहे हैं। छोटा सा प्लांट है लेकिन ये डेढ़ सौ बोल रहे हैं। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। तेज पत्ता का प्लांट भी पॉट में अच्छे से चल जाते हैं। और इधर इंडोर प्लांट है, बहुत दूर तक ये नर्सरी है, बहुत बड़ा है। इधर एग्लोनिमा है, ये कितने में दे रहे हैं भैया? अस्सी रुपये बोल रहे हैं ग्रीन लीव्स वाले। रेड लीव्स वाले भी हैं और ग्रीन वाले भी ले सकते हैं। इंडोर प्लांट बहुत सारे हैं, आपके पास जो नहीं हो वो ले सकते हैं। इंडोर प्लांट मेरे पास बहुत सारे हो गए हैं। ये क्रोटन है, छोटा सा ही, छोटा छोटा पॉट है, छोटा सा ही है, लेकिन पचास रुपये बोल रहे हैं। सब कटिंग से तैयार किए हुए हैं। इधर भी काफ़ी बारिश हुआ है, बारिश से बहुत सारे इनका प्लांट खराब हो गया है, नेट के नीचे रखे हुए हैं, फिर भी बोल रहे हैं भैया बहुत सारे प्लांट खराब हो गए हैं। सीजनल फ्लावर्स प्लांट बहुत कम है इस नर्सरी में। देखिए इधर भी कितने सारे बड़े बड़े फ्रूट प्लांट है, अनार, नींबू, कोई भी फ्रूट प्लांट अभी लेकर रिपोर्ट करेंगे तो अच्छे से वो सेट हो जाएंगे, नहीं तो बारिश में आप लगा सकते हैं।
चलिए इंडोर प्लांट देख लिए, थोड़ा इधर भी दिखा देती हूँ आप लोग को। ये देखिए सिकुलेंट प्लांट है, ये पॉट के साथ है, अस्सी रुपये बोल रहे हैं। ये देखिए कुछ बारिश में ख़राब भी हो गए हैं क्योंकि नेट के नीचे नहीं रखा हुआ था, तो देखिए सब खराब हो गए हैं सिकुलेंट प्लांट। इधर हवरथिया है, ये भी अस्सी रुपये पॉट के साथ छोटे छोटे पॉट में लगे हुए हैं हवरथिया प्लांट। ये भी अच्छा होता है, एक प्लांट से कितने प्लांट बन जाते हैं। और इधर कामनी प्लांट है शायद ये, इस, इसमें सीड्स बने हुए देखिए रेड रेड कलर का, ये सीड से भी तैयार हो जाते हैं। बोल तो रहे नर्सरी वाले भैया सीड से तैयार हो जाते हैं। तीन ठो मैंने तोड़ के ले लिए हैं, देखती हूँ ग्रो करूँगी। और इधर कलंचो है, सब कलर में है, देखिए yellow colour, red colour, pink colour. ये अस्सी रुपये बोल रहे हैं, पॉट में लगा हुआ है। कलंचो का भी सीजनल है, बहुत अच्छा प्लांट होता है, बहुत खूबसूरत फूल खिलता है। इधर टेबल कामनी है, देखिए ये सौ सौ रुपये बोल रहे हैं भैया टेबल कामनी प्लांट का। और इधर पॉइंसेटिया है, देखिए बारिश में खराब हो गए, इसके पत्ते सब देखिए कितने खराब हो गए हैं। पॉइंसेटिया भी अभी ले सकते हैं, कटिंग से भी तैयार हो जाते हैं। ये सौ रुपये बोल रहे हैं। इधर देखिए स्टैंड है, पॉट स्टैंड, रंग बिरंगे तरह तरह का, छोटा बड़ा सब वैरायटी का है। पॉट है, सेरामिक पॉट, सेरामिक पॉट अच्छे लगते हैं लेकिन महंगे मिलते हैं, लेकिन गार्डन में रखे हुए बहुत खूबसूरत लगता है और मजबूत भी होता है, चलता है। सीमेंट और मिट्टी के मुकाबले ये पॉट ज़्यादा मजबूत होता है, खूबसूरत भी लगता है, लेकिन थोड़ा महंगा मिलता है। देखिए छोटा सा ये पॉट है, अस्सी रुपये बोल रहे हैं भैया, और बारह तो और महंगे मिलेंगे, लेकिन खूबसूरत लगता है। एक बार लीजिए और सालों साले चलता है। सावधानी से इस पॉट को रखेंगे तो जल्दी टूटता नहीं है, सीमेंट का और मिट्टी का टूट जाता है। देखिए स्टैंड निकाल रहे हैं भैया, ये वाला स्टैंड दो हज़ार बोल रहे हैं, दो स्टेप वाले हैं, तीन वाले दो हज़ार और दो वाले भी दो हज़ार और सौ रुपया से यहाँ शुरू है। छोटे छोटे पॉट रखने वाला स्टैंड, छोटे छोटे स्टैंड ये सब सौ रुपये से शुरू है। चलिए मैं खरीदारी कर ली हूँ, घर चलकर आप लोग को दिखाती हूँ मैंने क्या क्या लिया है। ये देखिए ऑटो से आ गई हूँ, ऑटो से उतरवा रही हूँ। टेंपू वाले भैया मदद कर रहे हैं उतार कर, पहले उतार कर अंदर रख लेती हूँ। मैंने क्या क्या लिया है वो आपको दिखाऊंगी और दाम भी बताऊंगी। थोड़े थोड़े करते करते कितने खरीदारी हो जाते हैं। हम गार्डनर लोग जब भी नर्सरी जाते हैं देखकर लालच ही आ जाता है, ये ले लूँ तो वो ले लूँ, करते करते बहुत सारे खरीदारी हो जाता है। और देखिए मेरा ये डॉगी है, हमेशा गेट पर ही बैठा रहता है, गोलू इसका नाम मैंने रख दिया है। ये वाला स्टैंड ऊपर बांध कर लाई हूँ, देखिए खोल कर नीचे रख दिए हैं भैया।
चलिए दिखाते हैं क्या क्या मैं लाए हूँ। पाँच पॉट लाए हूँ, पंद्रह इंच का है, दो दो सौ में दिया है ब्लैक पॉट। अच्छा रहता है। फ्रूट प्लांट मैं लाए हूँ, उसको रिपोर्ट करूँगी। बाकी कोई प्लांट रिपोर्ट करना हो, उसके लिए मैंने लिया है ये ब्लैक पॉट दो दो सौ में दिया है, पाँच लाई और देखिए चाइनीज़ नींबू लाई हूँ दो सौ में ये भी लाई हूँ। देखिए, और ये तेज पत्ता तो प्लांट में दिखाई थी, ये वाला ले लिए हैं डेढ़ सौ में। और ये ग्राफ्टिंग वाले आम लाई हूँ, ये ढाई सौ में दिया है भैया, कम ही नहीं किए हैं, लेकिन ग्राफ्टिंग वाले हैं अच्छा रहता है। देखिए, यहाँ से ग्राफ्ट किया हुआ है। और cocopet लाई हूँ मैं ढाई सौ में। चलिए स्टैंड टेरस पर ले जाकर दिखाती हूँ। cocopet में ढाई सौ में पिछले बार भी लाई थी, मेरे ख़त्म हो गए थे। ये देखिए ऊपर मैं टेरस पर ले आई हूँ, दो स्टैंड लाई हूँ, दो दो हज़ार बोला है भैया, कम नहीं किया है। मैं पहला बार स्टैंड लाई हूँ, ज़्यादा लिया है कि कम, मुझे आइडिया नहीं है। आप लोग ज़रूर बताएँगे महँगा हुआ है कि सस्ता या ठीक है। देखिए दो इसी में बंधे हुए अभी खोली नहीं हूँ, तीन स्टेप वाले हैं। भैया तो बोले बहुत मज़बूत है, जितना भारी आप पॉट रखेंगे टूटेंगे नहीं, कलर भी किया हुआ है। ये देखिए मैं पहली बार लाई हूँ स्टैंड टेरस पर रखने के लिए पॉट। कैसा लगा मेरा शॉपिंग ज़रूर बताएँगे। स्टैंड का मुझे मालूम नहीं है, आइडिया नहीं है। Thank you friends.